असलम्म आलेकुम डिया स्टुडेंट्स वेलकुम टो मैं चैनल आज का बहुत इंट्रस्टिंग प्राब्लम लखे हैं है फॉर पावर एक्सव इस इक्वल टू एट अंडर रूटर फैंड आउट कर लेते हैं एक्सव एक्सटी क्या कीमत हैं चली स्टाट कर लेते हैं फॉर पावर एक्सव इस इक्वल टू अंडर रूट लेते हैं और 8 की जगा फॉर क्रास, तो फॉर पावर एक्सव इस इक्वल टू ये ंडर रूट हम स्पिलिट कर लेते हैं तो 4 के साथ हो जाएगा क्रास टू के साथ भी हो जाएगा अब जाते हैं कि फोर का अंडर रूट और टू की इक्वर होता है क्रास लिख लो या ना लिख लो तो यह टू अंडर रूट साथ में अब फोर की जगे में लिख लेता हूं अब यहां पर पावर वान लिख लेते हैं डाट तू पावर अंडर रूट की जगा वन बाई तो अब यहां पर हमारे पास दो लास इपलाई हो रहे हैं फिस्ट यह है कि एकस पावर हों तो बीच में प्रोडक्ट हों प्रोडक्ट हो गते हैं अब आपस्ट प्रोडक्ट है यह प्रोडक्ट है। दो पावर्स प्रोडक्त होते हैं, एक पावर यह हैं, एक पावर यह हैं, तो 2 पावर 2x हो जाएगा, is equal to, अब यहाँ पार इस रूल के तहर सेम बेसे हैं, तो एक ही बेस लिख लेंगे 2, अब पावर्स यह हैं, यह एड हो जाएगे, पावर 1 है, और दूसरा 1 by 2, सो, 2 पावर 2x हो, is equal to, 2 पावर, इसका में RCM लेता हूँ, 2, यह 2 प्लस यह 1, सो, 2 पावर, 2x is equal to, 2 पावर, यह 3 by 2 हो जाएगा, अब इसके बाद, एक अगर रूल इप्लाई वह रहा है, वो यह है, एक्स पावर a, is equal to x पावर b, यह गर सेम बैसिस हों, बीच में एक्विलिटी हों, तो पावर्स आपस में, एक्वल होते हैं, अब यहां पर 2 है, यहां पर 2 है, सेम बैसिस हैं, तो पावर्स एक्वल हो जाएगे, 2x is equal to, 3 by 2, तो बोट साइट, डिवाट कर लेते हैं, 2 से, तो इस साइट से, 1 by 2, तो यह, कैंसल आउट जाएगे, और, एक्स जो है, वो जाएगा, 3 by 4, यह है हमारा, रिजल्ट, अब अगर, इसी रिजल्ट को हम, चेक करना चाहें, कि वाकी हमारा, रिजल्ट, टीक है जागा लत हो, तो, यहाँ पर, मेरे एक्विवर में, एक्स की जगा पुट करके, अगर, 8 अंडर रूट आ गया, तो हमारा, रिजल्ट जहाँ, 3 by 4, वो टीक होगा, चेक पुट कर लेते हैं, एक्स की दिकल टू, 3 by 4, तो, 4, एक्स की जगा, 3 by 4, यह दिकल टू, 8 अंडर रूट आ, अब देखो, 4 पावर 3, मैं लिख लेता हूँ, एंड, होल पावर, यह, फिर, 1 by 4 हो जाएगा, उस्सी रूल के ताइच, यह फिर से, 3 by 4 बान सकता है, तो, इस इकल टू, 8 अंडर रूट आ, तो, 4 पावर 3, यह इकल है, 64 का, होल पावर, 1 by 4, इस इकल टू, 8 अंडर रूट आ, अब, 64, होल पावर, 1 by 2, और इसके बाद, एक अवर होल पावर, 1 by 2, इस इकल टू, 8 अंडर रूट आ, अब, यह, 64, 1 by 2, हम, अंडर रूट लिख सकते हैं, और, यह, 8 इकल हो जाएगा, और, 1 by 2, इस इकल टू, 8 अंडर रूट, तो, इसको भी हम, 8 अंडर रूट लिख सकते हैं, और यह भी, 8 अंडर रूट आ, तो, यह दिजर्ज हैं, 3 by 4, यह 100 परसंट टीक हैं, अगर चैनल पर नहीं हैं, तो, सब्सक्राब कीज़गा, मिलते हैं इस वेडियो में, अल्ला हाफिज,